गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग, क्या हाल चाल है? बच्चा कह रहा है बहुत बढ़िया है सर, आप सुनाओ। मैं तो बहुत अच्छा हूँ यार, तुम बताओ, याद नहीं आती क्या तुम्हें मेरी? हैं, तुम्हें मेरी याद नहीं आती क्या? बच्चा कह रहा है बहुत याद करते हैं आपको, तो फिर फिर अगर मेरे को याद करते हो तो मेरे को बुलाया क्यों नहीं इतने दिन से? बच्चा कह रहा है आप प्रोफेशनल वालों की क्लास डाल रहे थे ना, ओ माई गॉड। चलो मैं आपके लिए आ गया हूँ जी अब दोबारा से, ठीक है। हमने सात क्लास पूरी रिवाइज कर ली है, उम्मीद करूंगा आपने भी देख ली होंगी। आज हमारे कस्टम के एमसीक्यू स्टार्ट हो रहे हैं। टोटल हमें 100 MCQs करने हैं और गारंटी दे रहा हूं सर आपके एग्जाम में जो भी पांच या छह क्वेश्चन बनेंगे ना, ऑलमोस्ट आपके सेम लेवल के बनेंगे, ठीक है। और एक बात और ध्यान देना, इसके मैं आंसर दिखाऊंगा नहीं, आपने ही मुझे आंसर देना है। आज मुझे पता लगेगा किन किन बच्चों ने वो सात क्लास देखी है, तो जिन बच्चों ने भी वो सात क्लास सही तरह से देखी होंगी वही आंसर दे पाएगा। और जो नालायक बच्चे क्लास के बीच में सो गए थे या जिन्होंने क्लासेस ही नहीं देखी वो मुझे आंसर दे ही नहीं पाएंगे, उन्हें आज फील होगा उन्होंने कितनी बड़ी गलती की है। तो मैं सिंपल सी बात कह रहा हूं सर, तीन सेशन हमारे होंगे। आज हम तीस क्वेश्चन करेंगे, नेक्स्ट सेशन के अंदर फिर पैंतीस क्वेश्चन करेंगे और then फिर हम थर्टी फाइव क्वेश्चन करेंगे। पूरे सौ क्वेश्चन हमने कंप्लीट करने हैं। और अगर सौ क्वेश्चन आपने शिद्दत से कंप्लीट कर लिए ना, एग्जाम में जो भी आपके पांच या छह क्वेश्चन बनेंगे आपके सेम लेवल के होंगे। और सिर्फ न्यू सिलेबस वाले बच्चे देखेंगे जी, ओल्ड सिलेबस वाले बच्चों के एग्जाम में कस्टम नहीं है। मैं दोबारा बोल दूं, अगर कोई बच्चा ओल्ड सिलेबस वाला है वो जा सकता है, नॉलेज के लिए बैठा है वो उसकी मर्जी है, अदरवाइज उनके सिलेबस में नहीं है। अच्छा इधर सुनना ध्यान से एक बार फटाफट। सेशन स्टार्ट करने से पहले ना मैं चाहता हूं कि दो मिनट हम प्रार्थना बोले जो हम डेली बोलते हैं, सिर्फ दो मिनट लगेंगे, सिर्फ दो मिनट लगेंगे। आपको लगेगा टाइम वेस्ट हो रहा है, बट मेरे अकॉर्डिंग टाइम वेस्ट नहीं होगा। बोलोगे मेरे साथ? पक्का पक्का? चलो वन टू थ्री स्टार्ट। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, हम चले नेक रास्ते पे हमसे भूल कर भी कोई भूल होना, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। वाह भाई वाह, मजा आ गया सर। चलो जी आओ जी, अब आपका टाइम वेस्ट नहीं करता। आज हमारा कस्टम के MCQs का सेशन नंबर वन स्टार्ट करने जा रहे हैं और जो भी मैं MCQs आपको यहाँ पे दिखाऊंगा ना सर, ये MCQs मैंने अपने TELEGRAM CHANNEL पे डाल दिए। अभी मैंने तीनों सेट नहीं डाले, सिर्फ सेट वन डाला है जो आज हम कर रहे हैं, वो सेट मैं TELEGRAM CHANNEL पे डाल चुका हूँ। जब हम नेक्स्ट सेट करेंगे फिर मैं सेकंड सेट डाल दूंगा, फिर जब हम थर्ड सेट करेंगे फिर मैं थर्ड सेट डाल दूंगा, ठीक है जी। TELEGRAM CHANNEL के ऊपर होगा, उसके आंसर के लिए आपको ये वीडियो जरूर देखनी पड़ेगी, क्योंकि मैं आंसर नहीं दूंगा। आंसर जो हम डिस्कस करेंगे ना, हम वीडियो के अंदर ही करेंगे। ये मत कहना सर आंसर कहाँ है, मैं पहले ही बोल रहा हूँ दोस्तों को बोल देना कि वीडियो के बिना आंसर नहीं मिलेंगे जी, क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरी फैमिली का हर बच्चा वीडियो देखे, खुद सोल्व करे और यहाँ पे हम आंसर नोट आउट करेंगे, ठीक है। बच्चा कह रहे हो जाए मुकाबला, हम कौन सा आपसे हार रहे हैं क्या? ओ my God, मेरे लाल, मेरे ब्राउन, मेरे ग्रीन कलर के बच्चे, इधर देखो ध्यान से। आओ जी क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट करते हैं कस्टम का।
तैयार हो? पक्का पक्का? इधर देखो ध्यान से, क्वेश्चन नंबर वन क्या है। सबसे पहला क्वेश्चन नंबर वन है person in charge means under custom law. It means custom law में पर्सन इन चार्ज का मतलब क्या है। अब अगर आपको इंपोर्ट प्रोसीजर ध्यान आ रहे हो तो मैंने कहा था आना है तो कस्टम पोर्ट पे आना है, आने से पहले इंपोर्ट मैनिफेस्ट फाइल करनी है, फिर आपको आने की परमिशन मिलेगी, फिर अनलोडिंग मिलेगी। अगर वो आपको सारी बातें ध्यान आ रही हो तो मैंने कहा था जो भी आपको इंपोर्ट मैनिफेस्ट फाइल करनी है वो कौन फाइल करता है, पर्सन इंचार्ज फाइल करता है। अब पर्सन इंचार्ज का मतलब क्या था, याद करो हमने क्लास में डिस्कस किया था, एक बार देखो क्या लिखा हुआ है। वो कह रहे हैं पर्सन इंचार्ज कस्टम लॉ में क्या मतलब है, पहला in relation to vessel that is master of vessel, बिल्कुल सही बात है। In relation to aircraft that is commander और पायलट, बिल्कुल सही बात है। In relation to railway train that is conductor और गार्ड, बिल्कुल सही बात है। अब सोच के बोलना क्या ये सारी कैटेगरी पर्सन इंचार्ज में कवर होती है नहीं होती? यस, तो आंसर क्या बनेगा, all of the above, option number D is the correct answer. Sir क्या ऐसे ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे? आप देख लेना अपना एग्जाम, आपके एग्जाम में जितने क्वेश्चन बनेंगे ना, बस सौ क्वेश्चन आपने सही ढंग से करने हैं, ऑलमोस्ट आपके एमसीक्यू सेम लेवल के बनेंगे। बच्चा कह रहा है सर क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर टू देखो जी, the limit of exclusive economic zone of India is from the nearest point of the base line. अपने आप बोल देना ईजेड, ईजेड जो है बेस लाइन से कितने नॉटिकल माइल्स है? नालायक, एक बच्चा कह रहा है बारह nautical miles. Sir बारह nautical miles T W I है, मैं ईजेड की बात कर रहा हूं। ईजेड कितने नॉटिकल माइल्स है? दो सौ नॉटिकल माइल्स। तो बेस लाइन से दो सौ नॉटिकल माइल्स जो है हमारा ईजेड है, और बेस लाइन से ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स जो है वो हमारा क्या है, टी डब्ल्यू आई है। तो उसने किसकी बात की है? ईजेड की बात की है। तो कितने नॉटिकल माइल्स है? दो सौ nautical miles. Option number A is the correct answer. कोई दिक्कत तो नहीं है? पक्का पक्का दोनों सही है। आओ जी क्वेश्चन नंबर थ्री पे आओ। Exclusive economic zone extend to, EZ जो है कितने नॉटिकल माइल्स तक एक्सटेंड है, ठीक है, और कितने नॉटिकल माइल्स के बाद हमारा हाई सी स्टार्ट हो जाता है। याद करो अगर आपको क्लास में ध्यान आ रहा हो, मैंने कहा था ये इंडिया की ना बेस लाइन है और यहां पे आपका सारा पानी चलता है। ये आपका ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स ये वाला इंडिया है, ये आपका दो सौ नॉटिकल माइल्स ये वाला इंडिया है, और इसके बाहर के एरिया को हम क्या बोलते हैं, हाई सीज बोलते हैं। तो इसने क्वेश्चन में ये पूछा है, ऑलमोस्ट सेम ऊपर वाला क्वेश्चन ही है। वो ये बात कहना चाह रहे हैं ई जेड वाला एरिया जो है वो कितने नॉटिकल माइल्स तक एक्सटेंड है बेस लाइन से, और उसके बियॉन्ड जाते ही, किसके बियॉन्ड जाते ही हाई सीज एरिया हमारा स्टार्ट हो जाता है। तो अपने आप बोल देना क्या बारह नॉटिकल माइल से बियॉन्ड जाते हाई सीज स्टार्ट होता है, या दो सौ से क्रॉस जाते, दो सौ से क्रॉस जाते हैं। तो ऑप्शन क्या बनेगा, दो सौ नॉटिकल माइल तक हमारा ईजेड है, और दो सौ नॉटिकल माइल से बियॉन्ड जाते ही हमारा क्या स्टार्ट हो जाएगा, हाई सीज। ये हमारा थर्ड क्वेश्चन है। और आपके एग्जाम में सर आपको दिखाऊंगा इसी तरह के क्वेश्चन बनेंगे। तो क्वेश्चन बहुत ध्यान से समझना, क्वेश्चन में क्या लिखा है। कई बच्चों को पता ही नहीं है हाई सीज क्या होता है। हाई सीज का मतलब होता है ई जेड जहां पे खत्म होगा उसके बाद का जो एरिया होगा उसको हम क्या बोलते हैं, हाई सीज बोलते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फोर पे आओ जी। Indian custom water means Indian custom water, आपने आप बोल दो जी। इंडियन कस्टम वाटर मैंने कहा था कस्टम एक टर्म होती है। अब इंडियन कस्टम वाटर जो है वो 24 नोटिकल माइल्स तक है, 12 नोटिकल माइल्स तक है या 200 नोटिकल माइल्स तक है। सोच के बोलना। आपके मॉड्यूल में, मैं दोबारा बोल रहा हूं, एग्जीक्यूटिव के मॉड्यूल में कई जगह पर इन्होंने 24 नोटिकल माइल्स दिया है। और आपको मैंने पहले भी कहा था इंडियन कस्टम वाटर जो है ना, अब जितना एरिया हमारा ईजेड का है सेम हमारा कस्टम वाटर का भी है। याद करो मैंने कहा था कस्टम में डेफिनेशन अब क्या होती है, या तो 12 नोटिकल माइल्स या वो 200 नोटिकल माइल्स। और 200 नोटिकल माइल्स वाले एरिया के दो नाम होते हैं, एक तो ईजेड होता है और एक इंडियन कस्टम वाटर होता है। तो उसने बोला जी इंडियन कस्टम वाटर कितने नोटिकल माइल्स है, तो भैया 24 नोटिकल माइल्स नहीं, पहले था अब नहीं है। 12 नोटिकल माइल्स नहीं, वो तो टीडब्ल्यूआई होता है। तो क्या बनेगा, the limit of the exclusive economic zone, मतलब जितनी लिमिट एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की है ना, उतनी ही लिमिट अब किसकी है, इंडियन कस्टम वाटर की है। बच्चा कह रहा है सर ये भी हमारा सही है, option number A is the correct answer. कोई दिक्कत तो नहीं है, पक्का पक्का आगे बढ़ सकते हैं। और जिस बच्चे को समझ नहीं आ रहे तो पहले वो रिवीजन क्लास देख लेना, तभी समझ में आएंगे। कहीं बिना बात के मुझे गालियां देके चले जाओ, ऐसे मत दिया करो यार, बहुत मेहनत लगती है। सही बता रहा हूँ, कस्टम के MCQs कंपाइल करने में, उसको समझाने में, करने में एफर्ट्स लगती हैं। अब जो बच्चा एफर्ट्स नहीं समझता उसकी बात तो नहीं करता, बट पहले एक बार रिवीजन करके आओगे ना, पक्का पक्का समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो जी, duties of custom including export covered in. आपने बोल देना कस्टम ड्यूटी कौन सी एंट्री नंबर में है, याद करो लिस्ट नंबर वन में एंट्री नंबर 82 में क्या था, इनकम टैक्स। 84 के अंदर मैंने कहा था एक्साइज ड्यूटी होती है, 83 में क्या होता है, कस्टम ड्यूटी होती है। तो लिस्ट वन की एंट्री नंबर 83 जो है उसमें हमारी क्या है, कस्टम ड्यूटी है। तो उसने वही बोला है कि कौन सी एंट्री में कस्टम ड्यूटी है, entry number three of list one, ये option number B is the correct answer. ठीक है जी, बच्चा कह रहा है सर ये तो बिल्कुल सिंपल सिंपल है, कोई बात नहीं, अभी दो सेशन और आएंगे ना, आराम से करेंगे, टेंशन मत लो। उसके बाद देखो जी, which of the following is a taxable event of for imported goods. Imported goods के लिए टैक्सेबल इवेंट क्या है, याद करो जब मेरी रिवीजन क्लास थी कस्टम की, उसके अंदर मैंने पहले भी कहा था कि अगर कोई पर्सन 12 नोटिकल माइल्स के अंदर एंट्री ले लेगा ना, मतलब अगर कोई टी डब्ल्यू आई के अंदर एंट्री ले लेगा तो वो इंपोर्ट बन जाएगा, और जैसे ही इंपोर्ट बनेगा इंपोर्ट ड्यूटी लेवी हो जाएगी। बट याद करो मैंने कहा था लेवी होना और कलेक्शन होना एक अलग चीज होती है। अब बच्चा ये बात कहता है सर, मैंने कहा हाँ, कहता सर जैसे ही किसी वेसल ने ये 12 नोटिकल माइल्स का एरिया क्रॉस किया वो तो इंडिया में आ गया ना। मैं कहा बिल्कुल इंडिया में आ गया। कहता जैसे ही वो इंडिया में आया वो इंपोर्ट बन गया। मैं कहा बिल्कुल बन गया। कहता जैसे ही इंपोर्ट बना इंपोर्ट ड्यूटी लग गई। मैं कहा बिल्कुल लग गई। कहता फिर इंपोर्ट ड्यूटी तो यहीं पर देनी पड़ेगी ना। अब ये वही बच्चा बोल रहे जिन्होंने रिवीजन क्लास अटेंड नहीं की। याद करो मैंने कहा था नालायक को यहाँ पे कस्टम ड्यूटी लेवी होगी, बट पेमेंट कब होगी, जब बिल ऑफ एंट्री फाइल करेगा होम कंजम्पशन के लिए।
क्या हो गया, याद नहीं आ रहा क्या? याद करो मैंने कहा था इंपोर्टर एक बिल ऑफ एंट्री फाइल करेगा होम कंजम्पशन के लिए, तो जिस दिन बिल ऑफ एंट्री फाइल करेगा ना वही हमारा टैक्सेबल इवेंट होगा, बस ये बात ध्यान देना। तो सर इंपोर्ट करना मींस इंपोर्ट ड्यूटी लगना, इंपोर्ट करना मींस इंपोर्ट ड्यूटी लगना, और कलेक्शन कब होगा? जब बिल ऑफ एंट्री फाइल करूंगा होम कंजम्पशन के लिए तभी कलेक्शन होगा, ये बात ध्यान दो। तो उसने मुझसे लेवी की बात नहीं की, वो कह रहा है टैक्सेबल इवेंट क्या है। तो टैक्सेबल इवेंट क्या है जी? अनलोडिंग है नहीं, इंडियन टेरिटोरियल वाटर में एंट्री ले ली नहीं, date of presentation of bill of entry नहीं, date on which the goods cross the custom barrier and bill of entry for home consumption is filed, option number D is the correct answer. ठीक है, तो एग्जाम में कंफर्म क्वेश्चन बन सकता है कि भैया इंपोर्टेड गुड्स के लिए टैक्सेबल इवेंट क्या बनेगा, तो जिस दिन वो कस्टम बैरियर क्रॉस करेगा, मतलब जिस दिन बिल ऑफ एंट्री फाइल करेगा होम कंजम्पशन के लिए, वो हमारा टैक्सेबल इवेंट बनेगा। बात समझ में आ रही है? पक्का पक्का? ये नालायक बच्चा यहाँ पे क्या कर रहा है, क्या कर रहे हो? नींद आ रही है? पानी पियो फटाफट से, हद हो गई, बच्चा बैठे बैठे सो रहा है यार। अगला क्वेश्चन देखो जी, state whether each of the following is correct और इनकरेक्ट। आपको बताना है क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है या इनकरेक्ट है। पहला पॉइंट देखो जी, taxable event in case of import of goods under custom is the date of entry into the Indian territorial water. अभी हमने ऊपर पढ़ा है। ये कह रहे हैं जी क्या ये स्टेटमेंट सच्ची है या झूठ बोल रहा है? कह रहे हैं जी इंपोर्ट गुड्स में टैक्सेबल इवेंट वो होता है जिस दिन वेसल जो है वो 12 नॉटिकल माइल्स के अंदर आ जाएगा। आपने बोल देना 12 नॉटिकल माइल्स के अंदर आना, क्या वो टैक्सेबल इवेंट है या उस दिन ड्यूटी लेवी होगी? उस दिन ड्यूटी लेवी होगी। टैक्सेबल इवेंट कब होगा? अभी हमने बोला कि जब बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे होम कंजम्पशन के लिए वो टैक्सेबल इवेंट होगा। तो टैक्सेबल इवेंट टीडब्ल्यूआई के अंदर आना है या बिल ऑफ एंट्री फाइल करना है? टीडब्ल्यूआई के अंदर आना नहीं है, बिल ऑफ एंट्री फाइल करना है। तो क्या ये स्टेटमेंट सच्ची है झूठी है? सर इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट झूठ बोल रहा है। ठीक है, क्वेश्चन हमारे साथ हो गए जी। उसके बाद देखो जी, which of these not an adjudicating authority under custom law. Adjudicating authority में कौन कवर नहीं होगा? याद करो मैंने कहा था कुछ डेफिनेशन आपने रीड करनी है मॉड्यूल से, और मुझे पता है आपने कितनी रीड की होंगी, कई नालायक बच्चे हैं, बट मैंने कुछ रीड भी करवाई थी, और जो मैंने रीड करवाई थी उसमें से क्वेश्चन बना हुआ है जी। वो कह रहे हैं इसमें से कौन ऐसा ऑफिसर है जो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी में कवर नहीं होगा? आपने बोल देना जी कमिश्नर ऑफ कस्टम कवर है, प्रिंसिपल कमिश्नर कवर है, कमिश्नर अपील एंड ट्रिब्यूनल, आपने बोल देना क्या ये कवर है? आंसर इज नो, ये कवर नहीं है। एक बार आके डेफिनेशन पढ़ लेना, कमिश्नर अपील और ट्रिब्यूनल जो होते हैं वो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी में कवर नहीं होते। ठीक है, तो उसने बोला इनमें से कौन सा ऐसा ऑफिसर है जो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी में कवर नहीं है, बाकी सब कवर हैं, बट ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसमें कवर नहीं है। ठीक है, उसके बाद आओ जी क्वेश्चन नंबर 9 पे आओ।
Person in charge in case of vessel और an aircraft deliver to the proper officer. आपने बोलते ना वेसल और एयरक्राफ्ट वाले केस में वो क्या फाइल करेगा, इंपोर्ट मैनिफेस्ट फाइल करेगा। और व्हीकल वाले केस में वो क्या फाइल करेगा जी, इंपोर्ट रिपोर्ट फाइल करेगा। अच्छा, वेसल वाले केस में इंपोर्ट मैनिफेस्ट फाइल करेगा आने से पहले, अगर आपको ध्यान आ रहा हो। और व्हीकल वाले केस में इंपोर्ट रिपोर्ट वो आने के 12 घंटे के अंदर भी फाइल कर सकता है, अगर आपको ध्यान आ रहा हो। तो उसने मुझसे यही पूछा है कि भैया कितने टाइम के अंदर वो इंपोर्ट रिपोर्ट फाइल कर सकता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अराइवल मैनिफेस्ट या इंपोर्ट मैनिफेस्ट बोलूं, बात एक ही है। और कितने टाइम के अंदर, 12 घंटे के अंदर। Option number A is the correct answer. तो सिंपल सी बात है, उसने मुझसे ये पूछा है कि वेसल और एयरक्राफ्ट वाले केस में क्या हम फाइल करते हैं, तो कुछ लोग बोलते हैं अराइवल मैनिफेस्ट, कुछ लोग बोलते हैं इंपोर्ट मैनिफेस्ट, बात एक ही है। बट आपको मैंने कहा था व्हीकल वाले केस में इंपोर्ट रिपोर्ट होता है, और इंपोर्ट रिपोर्ट जो होती है वो आने के 12 घंटे के अंदर अंदर भी फाइल कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो उसने मुझसे क्वेश्चन में यही पूछा था कि इस वाले केस में क्या फाइल करेंगे और उस वाले केस में क्या फाइल करेंगे, वो बता दिया। उसने टाइम पीरियड पूछा कितने टाइम में फाइल करेंगे, दैट इज 12 आवर्स। ठीक है, आगे चल सकते हैं, पक्का पक्का। लो जी, फिर अगला क्वेश्चन है, एन अराइवल मैनिफेस्ट और इंपोर्ट मैनिफेस्ट और import report is not deliver to the proper officer within the time specified then penalty levied up to, आपने बोल दो 50,000। अगर आपको ध्यान आ रहा हो, आपको मैंने कहा था कि अगर आपने इंपोर्ट मैनिफेस्ट या अराइवल मैनिफेस्ट टाइमली फाइल नहीं की तो 50,000 तक की पेनल्टी आपको देनी पड़ सकती है। Option number B is the correct answer. बच्चा कह रहे सर अभी तक तो हमें क्वेश्चन मुश्किल लग नहीं रहे, तो अगर ऐसे क्वेश्चन बनेंगे फिर तो हमें कस्टम में दिक्कत नहीं होगी। बट लास्ट अटेम्प्ट के अंदर सर क्वेश्चन तो बड़े मुश्किल बने थे। लास्ट अटेम्प्ट के अंदर भी क्वेश्चन मुश्किल नहीं बने थे, वो सेक्शन वाले बने थे, और वो भी क्वेश्चन हम करेंगे। अभी सेशन 2 और सेशन 3 जो मेरा बैलेंस बचा है ना, वो एक से एक होगा। मतलब सबसे नॉर्मल सेशन सेशन 1, उससे मुश्किल वाला सेशन 2, सबसे मुश्किल वाला सेशन 3। और अगर ये तीनों सेशन कंप्लीट कर लिए ना तो कस्टम में क्वेश्चन कहीं से बन जाए आप गलती नहीं करके आओगे। ठीक है जी, 10 क्वेश्चन हो चुके हैं, आगे बढ़ सकता हूं पक्का पक्का, यस सर। उसके बाद एक और, imported goods shall not be unloaded from the export goods shall not be loaded on any conveyance except under the supervision. आपने बोल दो नहीं, इंपोर्ट वाले केस में मैं गुड्स की अनलोडिंग नहीं कर सकता, एक्सपोर्ट वाले केस में गुड्स की लोडिंग नहीं कर सकता, किसकी सुपरविजन के बिना? याद करो मैंने पहले भी कहा था सामान जब भी अनलोड होगा प्रॉपर ऑफिसर की सुपरविजन में होगा, तो वो यही तो कह रहा है किस ऑफिसर की सुपरविजन के बिना होगा, दैट इज प्रॉपर ऑफिसर। बताओ कितना गिरा हुआ क्वेश्चन है सर, उठाना पड़ रहा है इसको तो। लो जी, अब ये क्वेश्चन आ गया, कह रहे मैच द फॉलोइंग, इनको मैच करो। White bill of entry, white bill of entry directorate general foreign trade, नहीं इससे मैच नहीं हो रहा। व्हाइट बिल ऑफ एंट्री का फाइल करते हैं होम कंजम्पशन के लिए, ये मैच हो गया। आईईसी, इसका मतलब क्या है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड, तो ये तो हमारा हो गया, इससे मैच हो गया।
डीजीएफटी का मतलब क्या है? डायरेक्टरेट जनरल फॉरेन ट्रेड, ये इससे मैच हो गया। और एफओबी प्राइस का मतलब होता है फ्री ऑन बोर्ड प्राइस, ये तो इससे मैच हो ही रहा है। तो आपके एग्जाम में मैचिंग वाले क्वेश्चन जो बनते हैं ना, वो इस तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो आओ एक बार आंसर चेक करते हैं। देखो जी, white bill of entry home consumption, IEC का मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड, डीजीएफटी का मतलब डायरेक्टरेट जनरल फॉरेन ट्रेड और एफओबी का मतलब फ्री ऑन बोर्ड प्राइस, ये आपके चारों मैच हो गए, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व था। उसके बाद देखो ये question number thirteen, bill of entry can be submitted dash days prior to expected day of arrival और वेसल। ये आपको फटाफट बोल देना चाहिए। आपको मैंने कहा था बिल ऑफ एंट्री आप पहले भी फाइल कर सकते हो, बट एक्सपेक्टेड है कि तीस दिन के अंदर हमारा वेसल यहाँ पहुंच जाएगा। याद आ रहा है कुछ आपको? आपको मैंने कहा था कि आने से पहले बिल ऑफ एंट्री फाइल कर सकते हैं, बट मैंने कहा था तीस दिन के अंदर अंदर वो वेसल यहाँ पहुंच जाना चाहिए। तो वो ये बात तो कर रहे हैं कि कितने दिन पहले, मतलब कितने दिन एक्सपेक्टेड हैं कि वो वेसल यहाँ पहुंच जाएगा, that is thirty days. Option number A is the correct answer, ये हमारा थर्टीन है, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन बनेंगे। उसके बाद देखो जी, importer shall pay import duty, आपने आप बोल देना जी, इंपोर्टर जो है वो इंपोर्ट ड्यूटी कैसे पे करता है? याद करो, आप, आपको मैंने बताया था कि अगर वो केस आपका सेल्फ असेसमेंट वाला है, याद रहे कुछ, अगर वो केस आपका सेल्फ असेसमेंट वाला है तो जिस दिन आपने बिल ऑफ एंट्री फाइल की है उस दिन उसको ड्यूटी देनी होती है। अगर वो केस असेसमेंट वाला है या रीअसेसमेंट वाला है, फिर जिस दिन बिल ऑफ एंट्री आएगी असेस होके, उससे एक दिन के अंदर आपको ड्यूटी देनी होती है। और अगर वो केस डेफर्ड पेमेंट वाला है तो याद करो मैंने कहा था जो भी डेट गवर्नमेंट नोटिफाइड करेगी उसके बेस पर आपको ड्यूटी देनी होती है। तो उसने बोला जी इंपोर्ट ड्यूटी आपको देनी होती है on the date of presentation of bill of entry in case of, मतलब जिस दिन बिल ऑफ एंट्री प्रेजेंट की उस दिन इंपोर्ट ड्यूटी देनी होती है। किस केस में भैया? सेल्फ असेसमेंट वाले केस में। Within one day, within one day from the date on which bill of entry is return to him by proper officer for payment of duty in case of, ये तो आता है असेसमेंट और रीअसेसमेंट वाले केस में। इन केस, अपने आप बोल देना जी, in case specified, in case deferred payment under the provision of subsection 1 from such date as may be specified by rules made in the behalf. तो भैया डेफर्ड वाले केस में जो गवर्नमेंट नोटिफाइड करेगी उसके बेस पे हमें पेमेंट करनी होती है। तो अपने बोल देना पहले केस में क्या आएगा, सेल्फ असेसमेंट आएगा, दूसरे में असेसमेंट और रीअसेसमेंट वाला आएगा, और तीसरे में क्या आएगा, डेफर्ड पेमेंट आएगा। आओ जब चेक करो इसमें से कौन कौन सा है। डेफर्ड पहले में नहीं, पहले में सेल्फ ये हो सकता है, बट दूसरे में डेफर्ड नहीं, तो फिर पहले में सेल्फ, दूसरे में असेसमेंट, रीअसेसमेंट, प्रोविजनल और तीसरे में deferred. Option number one is the correct answer. लो जी, ये हमारा आंसर सही है, ठीक है। और अगर आपको ध्यान नहीं आ रहा ना तो याद करो मैंने आपके जब डाउट लिए थे, जब मैंने आपके डाउट लिए थे ना, उस रिवीजन क्लास में कॉन्सेप्ट मैंने कराया था। और अगर आपको ध्यान आ रहा, मैंने कहा था एक से पंद्रह दिन के अंदर अगर बिल ऑफ एंट्री आ गई तो सोलहवें दिन आपको पेमेंट करनी होती है, याद करो सोलह से लेके इकतीस दिन के अंदर आ गई, और अगर वो मार्च का महीना है तो थर्टी फर्स्ट मार्च, अदरवाइज फर्स्ट, याद आ रहा आपको, वही सेम पॉइंट यहाँ पे है।
अगला क्वेश्चन देखो वही है, determine the due date in case of deferred payment. Deferred payment में आपको ड्यू डेट बतानी है। For bill of entry return, bill of entry return हुई है for payment from first to fifteenth day of month, मतलब first to fifteen day of month में वो रिटर्न हो चुकी है, तो पेमेंट कब करनी पड़ेगी? Sixteenth of the that month. ये बात ध्यान देना। आपको मैंने कहा था उस महीने की सोलह तारीख को पेमेंट करनी पड़ती है, तो option number A is the correct answer. तो सर आई होप आपने जो रिवीजन की है, अगर वो सच्चे दिल से की है, जब मैंने पढ़ाया उस टाइम बढ़िया तरीके से रिवीजन की है, सर क्वेश्चन मुश्किल नहीं है। अब मुझे नहीं पता आपको मुश्किल लग रहे हैं नहीं लग रहे, बट क्वेश्चन बिल्कुल गिरे हुए हैं और सेशन वन के तो वैसे ही गिरे हुए हैं। अगर ये मुश्किल लग रहे हैं ना तो आने वाले दोनों सेशन तो आपके तो तोते खड़े हो जाएंगे, आपको लगे ओ भाई साहब हम कर क्या रहे हैं ये, ठीक है। तो बेटर ये है कि पहले रिवीजन क्लास सही ढंग से कर लो, देन क्वेश्चन करना। मैंने पहले कहा था, इसलिए मैं क्वेश्चन बाद में करा रहा हूं ताकि आपको रिवीजन क्लास ध्यान आए। अगर रिवीजन क्लास के साथ ही क्वेश्चन करवाता ना, फिर पता क्या था, एक हफ्ते बाद आप भूल जाते। अब कम से कम रिवीजन कर ली, अब माइंड में ना जोर पड़ रहा है कि हाँ हमने रिवीजन क्लास में ऐसा कुछ किया था, तो और उसकी रिवीजन हो रही है, ठीक है। आगे आओ जी क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। Time limit for payment of drawback to the claimant without interest is within from the date of filing a claim for payment of such drawback. आपने आप बोल दो जी, मैंने आपको कहा था कि अगर गवर्नमेंट डिले करेगी तो एक महीने के अंदर अंदर उसको पेमेंट करनी पड़ेगी, नहीं तो उसको इंटरेस्ट देना पड़ेगा सिक्स परसेंट पर एनम। और अगर हमने फ्रॉडली लिया तो विद इन टू मंथ हमें वापस लौटाना पड़ेगा और इंटरेस्ट हमें देना पड़ेगा। तो अपने आप बोल दो, अगर गवर्नमेंट हमें रिफंड ड्रॉबैक देना चाहती है तो कितना टाइम मिलता है उसको? एक महीने का मिलता है। तो उसने वही बोला है the time for payment of drawback to the claimant, मतलब गवर्नमेंट हमें ड्यूटी ड्रॉबैक देने के लिए कितना टाइम लेती है, that is one month. Option B is the correct answer. ठीक है जी, आगे बढ़ सकते हैं। अच्छा, तीस दिन और वन मंथ को सेम मत समझना, कई नालायक बच्चे होंगे कि तीस दिन क्यों नहीं कर सकते, सर कई महीनों में इकतीस दिन भी होते हैं। तो लो में वन मंथ लिखा है, लो में तीस दिन नहीं लिखा, और अगर वन मंथ लिखा है तो आंसर वन मंथ ही होगा, तीस दिन आंसर बिल्कुल भी नहीं आएगा। ठीक है जी। उसके बाद जी question number seven, basic custom duty is levied under section. आपने बोलो कस्टम ड्यूटी किस सेक्शन में लगती है, चार्जिंग सेक्शन क्या है कस्टम का, सेक्शन नंबर ट्वेल्व। याद करो आपको मैंने फर्स्ट क्लास के अंदर बताया था कस्टम गुड्स के ऊपर लगती है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे लगती है, तो सारी बातें मैंने आपको बताई थी ना, वो section twelve is the charging section of custom duty, तो सेक्शन ट्वेल्व की बातें हैं। तो अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए कि जो आपने कस्टम लॉ पढ़ा उसका चार्जिंग सेक्शन क्या है, that is section number twelve. ठीक है जी। उसके बाद जी identify the rate of drawback available to Mister Sinha on re export of goods imported for business use after thirteen month from the date of payment of import duty. तेरह महीने के बाद आपने उसको री एक्सपोर्ट कर दिया, तो आपको ये बताना है भैया कितना उसको ड्रॉबैक मिलेगा। फटाफट से मुझे बताओ बिजनेस यूज, तो भैया बिजनेस यूज वाले थर्ड कैटेगरी में जाते हैं। याद करो नोटिफिकेशन नंबर वन में तो वो आते हैं पहनने वाले कपड़े आते हैं, नोटिफिकेशन नंबर टू में पर्सनल यूज के लिए आते हैं और मोटर व्हीकल हर यूज के लिए आता है, और बाकी जो भी गुड्स होंगे बिजनेस यूज वाले वो थर्ड नोटिफिकेशन में जाते हैं।
थर्ड नोटिफिकेशन में अगर तीन महीने यूज करोगे 95, देन फिर 85, देन फिर 75, फिर आपका 70, फिर आपका 65 और फिर आपका 60। तो उसने बोला तेरह महीने के बाद, तो तेरह महीने के बाद का मतलब क्या हो गया, बारह से लेके पंद्रह के बीच में। तो बारह से पंद्रह का मतलब 65 परसेंट आपको डीबीके मिलेगा। तो 65 कहाँ है, option C is the correct answer, तो ये हमारा आंसर बनेगा। याद आ रहा है डीबीके की परसेंटेज? नहीं याद आ रही तो एक बार नोटिफिकेशन नंबर थ्री देख लेना जी। तो 12 से लेके 15 महीने के बीच में अगर आपने एक्सपोर्ट कर दिया तो 65 परसेंट डीबीके मिलेगा। वही वाला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ठीक है। आगे देखो जी, an application for refund of export duty is made before the expiry of. अगर आपको एक्सपोर्ट ड्यूटी का रिफंड लेना है तो कितने टाइम एप्लीकेशन डालनी है? याद करो रिफंड की बात मैंने आपको बताई थी विद इन सिक्स मंथ, तो अपने बोल दो फटाफट कहाँ है, विद इन सिक्स मंथ। जबकि मैंने कहा था जीएसटी में दो साल होते हैं, जीएसटी में दो साल के अंदर एप्लीकेशन डालनी होती है, जबकि कस्टम में छह महीने में आपको एप्लीकेशन डालनी होती है। तो ये पॉइंट हमारा आ गया, ठीक है। लो जी, अब यहाँ पे करते हैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन थोड़े से। इधर सुना ध्यान से, हाथ में कैलकुलेटर ले लेना। वो कह रहे हैं असेसेबल वैल्यू है एक लाख, बेसिक कस्टम ड्यूटी है दस परसेंट, आईजीएसटी बारह परसेंट है और सोशल वेलफेयर सरचार्ज है एट द रेट टेन परसेंट। आपको ड्यूटी कैलकुलेट करनी है। मैं दोबारा बोल रहा हूं जी, असेसेबल वैल्यू एक लाख है, बेसिक कस्टम ड्यूटी दस परसेंट है, आईजीएसटी बारह परसेंट है, सोशल वेलफेयर सरचार्ज दस परसेंट है। आपको टोटल ड्यूटी कैलकुलेट करनी है कितनी, टोटल वैल्यू नहीं, ड्यूटी कैलकुलेट करनी है। फटाफट से कैलकुलेट करो सर, मैं आंसर नहीं बता रहा, जल्दी कैलकुलेट करके बताओ, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। बच्चा कह रहे हैं सर हम तो कर रहे हैं, आप भी तो साथ साथ करो हमारे। ओके चलो मैं तुम्हारे साथ कर लेता हूँ। यहाँ पे एक लाख का अगर मैं दस परसेंट निकालता हूँ तो दस हज़ार पे तो हमारी बेसिक कस्टम ड्यूटी आ गई। अच्छा अब इसका लगाओ सोशल वेलफेयर सरचार्ज, क्योंकि आईजीएसटी लगता है सबसे बाद में, पहले लगेगा social welfare surcharge. Social welfare surcharge value का लगेगा, टैक्स का लगेगा, मैंने पहले भी कहा था टैक्स का लगेगा, और किसका लगेगा, बीसीडी का लगेगा। तो बीसीडी टेन थाउजेंड आ गई, इसका टेन परसेंट, तो एक हजार पे हमारा आ गया सोशल वेलफेयर सरचार्ज, और ये आ गई बीसीडी, तो ये टोटल ग्यारह हजार रुपये की अभी तक ड्यूटी आ गई। अच्छा अब आईजीएसटी लगाते हैं, आईजीएसटी लगाते हैं, आईजीएसटी लगाते हैं। सर ने कस्टम की क्लास में कहा था कि आईजीएसटी तो ना टोटल वैल्यू पे लगाते हैं। टोटल वैल्यू का मतलब होता है जो ट्रांजैक्शन वैल्यू होती है वो प्लस में बेसिक कस्टम ड्यूटी प्लस में सोशल वेलफेयर सरचार्ज। तो भैया एक लाख और प्लस में ग्यारह हजार, तो एक लाख ग्यारह हजार का बारह परसेंट अगर मैं आईजीएसटी लगाऊं तो एक लाख ग्यारह हजार का अगर मैं बारह परसेंट लगाऊं तो ये मेरा आ गया जी थर्टीन थाउजेंड थ्री ट्वेंटी, ये आ गया। तो ये तो मेरा आ गया आईजीएसटी। उसने मुझसे मांगा क्या है, टोटल ड्यूटी मांगी है, टोटल ड्यूटी। तो टोटल ड्यूटी में दस हजार बेसिक कस्टम ड्यूटी, एक हजार सोशल वेलफेयर सरचार्ज और थर्टीन थाउजेंड थ्री ट्वेंटी आईजीएसटी। अगर मैं इन सब का सम टोटल कर लूंगा तो मेरे ख्याल से चौबीस हजार तीन सौ बीस रुपए की ये ड्यूटी मेरी निकल के आएगी टोटल। और एक बार आंसर चेक करते हैं, ग्यारह हजार, नहीं नहीं वो तो बेसिक कस्टम ड्यूटी और सोशल वेलफेयर सरचार्ज है, उसने मांगी टोटल। अगर वो बीसीडी मांगता आंसर टेन थाउजेंड आता, ठीक है ना। अगर वो बीसीडी मांगता टेन थाउजेंड आता। अगर वो कहता total custom duty excluding IGST, फिर आंसर ग्यारह हजार आता। जब उसने बोला टोटल ड्यूटी मुझे कितनी देनी पड़ेगी इंपोर्ट पर, तो टोटल ड्यूटी जो देनी पड़ेगी ना वो चौबीस हजार तीन सौ बीस रुपए की देनी पड़ेगी, ठीक है जी। आई होप, आई होप आपको समझ में आ रहा हो सर। तो सिंपल सा क्वेश्चन है बिल्कुल कि पहले आपने बीसीडी निकाली, उस बीसीडी का टेन परसेंट आपने सोशल वेलफेयर सर इलेवन थाउजेंड आ गया, फिर आपने वैल्यू निकाल ली एक लाख ग्यारह हजार। अब जो ये वैल्यू निकल के आई इसका लगा दोगे आईजीएसटी, तो आईजीएसटी प्लस में सोशल वेलफेयर सरचार्ज प्लस में बेसिक कस्टम ड्यूटी, अगर इनका सब टोटल करोगे तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी चौबीस हजार तीन सौ बीस रुपए, ये इसका आंसर आ जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं है? अच्छा ये मत समझना कि प्रैक्टिकल क्वेश्चन अभी हम और नहीं करेंगे सर, अभी सेवेंटी क्वेश्चन और करने में, और सत्तर क्वेश्चन में ना वैल्यूएशन के बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, बैगेज के भी कुछ क्वेश्चन होंगे, ड्रॉबैक के भी होंगे, आप उसकी टेंशन मत लो, ठीक है ना। तो उसकी टेंशन बिल्कुल छोड़ दो। सौ क्वेश्चन के बाद ना आपने आप खुद फील करोगे कि मुझे कस्टमर में कॉन्फिडेंस आ गया, ठीक है। आगे चल सकते हैं, यस सर, इसमें कोई दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए, बिल्कुल गिरा हुआ क्वेश्चन है जी। लो जी आगे देखो फिर अगला क्वेश्चन। अब यहां पे आप गलती करोगे, इसमें आप गलती करोगे, मुझे समझाना है, बहुत ध्यान समझना। असेसेबल वैल्यू यहां पर भी एक लाख है, बेसिक कस्टम ड्यूटी दस हजार है, आईजीएसटी बारह परसेंट है, सोशल वेलफेयर सरचार्ज दस परसेंट है। वो करें suppose in above case goods are in warehouse and sold at, warehouse में गुड्स हैं उसको बेच दिया, केस वन कितने का बेचा एक लाख दस हजार, और केस टू के अंदर बेचा एक लाख पंद्रह हजार का। कह रहे ड्यूटी कैलकुलेट करके बता दो। अब जब मैंने बोला ड्यूटी कैलकुलेट करके बता दो, बच्चा कह रहा है क्या बेकार की बात है सर कि डिटो सेम क्वेश्चन हमने ऊपर किया, भाई ये वाला क्वेश्चन जो किया बिल्कुल सेम ही तो है, असेसेबल वैल्यू सेम है, बीसीडी सेम है, सोशल वेलफेयर सेम है, आईजीएसटी सेम है, तो ड्यूटी तो सेम ही आएगी। तो फिर इसमें ये ड्यूटी दोबारा क्यों पूछ रहे हैं? अगर आपने क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा हो, इसमें एक फर्क है। इस क्वेश्चन में और उस क्वेश्चन में फर्क क्या निकल के आ रहा है? इस क्वेश्चन में गवर्नमेंट कह रही है कि यह सामान वेयर हाउस के अंदर पड़ा है और इस वेयर हाउस में पड़े हुए सामान को उसने बेच दिया। कितने का बेचा? पहले केस में एक दस का बेचा, दूसरे में एक पंद्रह का बेचा। आप यहां पे ड्यूटी निकाल दो। अब बच्चा कह रहा है सर, मैंने कहा हाँ। कहता सर ये जो वैल्यू दी है, ये जो वैल्यू दी है, फिर ये हमारे किस काम की है? आप सुनना ध्यान से, आपकी बेसिक कस्टम ड्यूटी जो लगती है वो असेसेबल वैल्यू पर लगती है।
आपका सोशल वेलफेयर सरचार्ज किस पे लगता है? वो बेसिक कस्टम ड्यूटी पे लगता है। बट जो आईजीएसटी लगती है, आईजीएसटी, आईजीएसटी लगती है जो तुम्हारा सेल प्राइस होता है, जो तुम्हारा सेल प्राइस होता है ना, उस वैल्यू पे तुम्हें आईजीएसटी देनी पड़ती है। सर याद करो जीएसटी के अंदर मैंने कहा था कि जीएसटी में जब भी आप जीएसटी की लाइबिलिटी निकालते हो, चाहे वो सीजीएसटी है, चाहे वो एसजीएसटी है, चाहे वो आईजीएसटी है, उसकी वैल्यू होती है एज पर सेक्शन नंबर 15। और सेक्शन 15 में हम वो सारे टैक्स ऐड करते हैं जो जीएसटी में सबस्यूम नहीं हुए। तो बच्चा कह रहा है सर it means case one में जो हम आईजीएसटी लगाएंगे फिर 12%, तो मतलब ये जो वैल्यू दी है 1,10,000 और 1,15,000, क्या ये आईजीएसटी लगाने के लिए दी है? अब यहां पे बच्चा गलती करता है, यहां बच्चा पता क्या गलती करेगा, ये 12% लगा देगा 1,10,000 का और 12% लगा देगा एक पंद्रह का। अब यहां पे आपने अगर इसका डायरेक्टली 12% लगा दिया ना तो भी आंसर गलत हो सकता है। सर फिर करना क्या, आप हमें ये बताओ, इधर सुना ध्यान से, करना क्या है। एक बात मैं सोच के बोलना पहले तो, 1 लाख आपकी असेसेबल वैल्यू है, उस पे 10% बेसिक कस्टम ड्यूटी, तो 10,000 पे ही हो गया। इस 10,000 का 10% सोशल वेलफेयर सरचार्ज 1,000 ही हो गया, टोटल वैल्यू आ गई 1,11,000। इतनी वैल्यू थी जो हमारी ऊपर वाले क्वेश्चन के अंदर भी आई थी। अब सोच के बोलना, उसने बोला ये सामान वेयर हाउस के अंदर है और इस सामान को बेच दिया केस वन में 1,10,000 का। अब सामान बेचा एक दस का, मेरी नॉर्मल वैल्यू निकल के आ रही है 1,11,000, सामान बेचा एक दस का। सोच के बोलना, जो दिल बोलेगा ना वो आप आंसर देना कि मैंने एक सामान बेचा 1,10,000 का, जबकि नॉर्मल वैल्यू असेसेबल वैल्यू से जो मेरी नॉर्मल वैल्यू निकल के आ रही है वो मेरी 1,11,000 निकल के आ रही है। तो गवर्नमेंट आपसे जीएसटी लेगी, अपने आप बोल देना दिल से रोब आ जाएगी। जब गवर्नमेंट आपसे जब जीएसटी लेगी तो क्या वो एक दस पर लेगी या एक ग्यारह पर लेगी? ऑब्वियस सी बात है ग्यारह पर लेगी। मैंने गवर्नमेंट से बोला गवर्नमेंट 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 का क्या हुआ? मैंने कहा गवर्नमेंट मैंने सामान तो एक दस का बेचा, गवर्नमेंट ने कहा हेलो तूने सामान एक दस का चाहे बेचा हो, बट जो तेरी वैल्यू निकल के आ रही है असेसेबल वैल्यू से वो एक ग्यारह निकल के आ रही है। और भैया जब तेरी वैल्यू ही एक ग्यारह निकल के आ रही है तो हम जीएसटी एक दस पे क्यों ले? अच्छा मतलब सर आप ये कहना चाह रहे हो कि जब हम कस्टम में जीएसटी के लिए वैल्यू लेते हैं, जब हम कस्टम में जीएसटी के लिए वैल्यू लेते हैं तो जो हमारी असेसेबल वैल्यू उसमें बीसीडी प्लस में सोशल वेलफेयर सरचार्ज ऐड करने के बाद जो वैल्यू आती है वो, और जो सेल प्राइस हमें दिया होगा अगर क्वेश्चन में, इनमें से हायर वाली लेते हैं, आंसर इज यस। सर ये सिंपल सी बात है, बिल्कुल लॉजिकल बात है, गवर्नमेंट कम ड्यूटी क्यों लेगी? अगले में आप बोल देना अगले में 1,15,000 है, आपने बोल देना अगर अगले में 1,15,000 है, सोच समझ के बोलना, अगर अगले में 1,15,000 है तो अब आईजीएसटी जो लगेगा वो एक ग्यारह पर लगेगा या एक पंद्रह पर लगेगा? ऑब्वियस सी बात है एक पंद्रह पर लगेगा। एक पंद्रह पर क्यों लगेगा? क्योंकि जब मैं खुद कह रहा हूं, जब मैं खुद कह रहा हूं कि ये सामान बेचे एक पंद्रह का ही बेचा है, जब मैं खुद ये बात कह रहा हूं कि ये सामान मैंने एक पंद्रह का बेचा तो गवर्नमेंट क्यों बोलेगी हम जीएसटी ग्यारह पर लेंगे? अच्छा, मतलब गवर्नमेंट चालू है सर, आपसे बहुत चालू है। मतलब अगर आप ये बोलोगे आपने सामान कम का बेचा तो इस पे लगेगा, और अगर आपने सामान ज्यादा का बेचा है तो जितने का सामान बेचा उस पर आपको जीएसटी देना पड़ेगा। तो आपने मुझे बोल देना टोटल ड्यूटी बतानी है। अब टोटल ड्यूटी देखो यहाँ पे दस हजार तो ये एक हजार ये एक ग्यारह आ गया। अब मैं एक दस वैल्यू लूं या एक ग्यारह ही लूं? एक ग्यारह लूंगा क्योंकि ज्यादा वाली वैल्यू लूंगा केस वन में। तो एक ग्यारह का बारह परसेंट निकाल दूं, वही थर्टीन थाउजेंड थ्री ट्वेंटी। तो पहले केस में ड्यूटी कितनी आ गई जो आपने ऊपर निकाली थी चौबीस हजार तीन सौ बीस। पहले केस में सेम ड्यूटी आ गई जो आपने ऊपर वाले क्वेश्चन में की थी चौबीस हजार तीन सौ बीस। तो ऑप्शन सी का पहला पॉइंट तो सही हो गया। अब आ जाओ केस टू में। केस टू में बेसिक कस्टम ड्यूटी तो असेसेबल वैल्यू पर लगती है, दस हजार ये आ गई। Social welfare surcharge basic custom duty का लगता है, एक हजार ये आ गया। टोटल वैल्यू कितनी आ गई, ग्यारह हजार पे आ गई। अब जो मैं आईजीएसटी कैलकुलेट करूंगा, आपने बोल देना मैं आईजीएसटी एक ग्यारह का कैलकुलेट करूं या एक पंद्रह का? सर एक पंद्रह का, क्योंकि सेल प्राइस ज्यादा है। तो भैया एक पंद्रह का अगर मैं बारह परसेंट निकालूंगा तो थर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड ये, दस हजार में बेसिक कस्टम ड्यूटी, एक हजार पे सोशल वेलफेयर, तो चौबीस हजार आठ सौ रुपए की इसमें ड्यूटी आएगी। तो ये हमारा आंसर सही बनेगा। अच्छा सर ये देखो, ये, ये सर ये वाले क्वेश्चन नहीं हमें आते, यही तो हम पंगा खाते हैं, तभी तो मैं करवा रहा हूं। मैंने कहा ना सौ क्वेश्चन में प्रैक्टिकल की प्रैक्टिस बढ़िया तरीके से करवा दूंगा सर। आपने अगर मुझ पे ट्रस्ट किया है, मुझ पे विश्वास किया है, तो भाई पे विश्वास रखो। आपका सिर्फ एक काम है, सेशन डेली अटेंड करने, और एक घंटे के अंदर सर एक घंटा आप आईपीएल के अंदर वेस्ट कर देते हो। एक घंटा मुझे पता है, गारंटी दे रहा हूँ, गारंटी दे रहा हूँ, दिल से बोल रहा हूँ, आप फेसबुक इंस्टाग्राम ऐसे बैठे बैठे वेस्ट कर देते हो। और अगर एक घंटा वही थोड़ा स्पीड फास्ट करके कस्टम की रिवीजन क्लास सुन ली, थोड़ा स्पीड फास्ट करके स्टूडेंट दरबार के सेशन सुन लिए, थोड़ा स्पीड फास्ट करके कस्टम के MCQ'S कर लिए, आपका रिजल्ट कितना चेंज होगा आपको पता भी नहीं है। और आपको मैंने पहले भी कहा कभी ये मत सुना फ्री के सेशन है सर, इसकी वैल्यू अनमोल है, प्राइसलेस है ये। सिर्फ आपका प्यार है जब मैं यहाँ पे आता हूँ, नहीं तो बिलीव मी कई बार तबीयत साथ नहीं देती, कई बार मन करता है घर में इतने सारे काम होते हैं, बट मुझे लगता है कि नहीं, मैंने बच्चों को कमिटमेंट अगर मैंने की है ना, तो कमिटमेंट की वैल्यू क्या होती है वो मेरे बच्चे को पता लगे, ताकि उसने भी आगे बहुत सारी कमिटमेंट करनी है अपने ऑफिस वालों के साथ। तो अगर एक बार कमिटमेंट कर दी तो कर दी, चाहे वो कुछ भी हो जाए, कंप्लीट उसको करके जरूर रहना है। ठीक है जी। तो इस क्वेश्चन में कोई डाउट तो नहीं है? दोबारा बोल दूं सर, ऊपर वाले क्वेश्चन इस क्वेश्चन में फर्क ये है, वहां पे उसने सेल प्राइस नहीं दिया तो हमने वैल्यू नॉर्मल निकाल ली, यहां सेल प्राइस दिया है बट यहाँ पे फर्क सिर्फ ये आ रहा है कि यहाँ पे एक दस मैंने क्यों नहीं लिया, क्योंकि नॉर्मल वैल्यू एक ग्यारह है। तो नॉर्मल वैल्यू जब जीएसटी लगेगा एक ग्यारह तो मैं एक दस क्यों लूं, बट यहाँ पे जब ऑलरेडी गवर्नमेंट बोल रही है एक पंद्रह है, तो जब सेल प्राइस ही एक पंद्रह है तो जीएसटी फिर एक पंद्रह पर ही लगेगा और टोटल ड्यूटी आपकी आएगी ऑप्शन नंबर सी।
ठीक है, बच्चा कह रहा है सर ठीक है, आगे चले। Yes, assessable value of goods for custom purposes. Assessable value क्या लेंगे कस्टम के पर्पस के लिए? आपने बोल दो असेसेबल वैल्यू क्या लेते हैं? एक्चुअल वैल्यू प्लस में एडजस्टमेंट इन रूल 10-1 और 10-2। याद आ रहा है कुछ? प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल, प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल में रूल नंबर 10-1 की एडजस्टमेंट करते हैं, फिर रूल नंबर 10-2 की एडजस्टमेंट करते हैं, उसके बाद जो आपकी वैल्यू निकल के आती है सीआईएफ वैल्यू, उस पर कहीं जाके फिर ड्यूटी लगती है। तो वही तो आपसे पूछ रहा है कि असेसेबल वैल्यू का मतलब क्या है? एक्चुअल वैल्यू नहीं, डीम्ड वैल्यू नहीं, स्टैंडर्ड वैल्यू नहीं, actual value plus adjustment rule 10-1 और रूल नंबर 10-2। उसके बाद एक और ट्रांजैक्शन वैल्यू का मतलब क्या होता है? याद आ रहा है ट्रांजैक्शन वैल्यू आपको मैंने लिखवाया भी था। Transaction value means actually paid और payable, transaction value means price actually paid और पेबल। तो क्या बनेगा जी? Transaction value means the price actually paid और payable, option A is the correct answer. बताओ ऐसे ऐसे क्वेश्चन है, कई बार तो करने का मन भी नहीं करता, इतने गिरे हुए क्वेश्चन है। हाँ सर आप सही कह रहे हो। अब देखो अगला क्वेश्चन जी, वो कह रहे हैं in determine the transaction value there shall be added to the price actually paid और payable for the imported goods. वो कह रहे हैं जो वैल्यू पर हमें जीएसटी लगाना है उसको निकालने के लिए हम प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल में क्या क्या ऐड करते हैं। क्या ऐड करते हैं? रूल 10-1 ऐड करते हैं, रूल 10-2 ऐड करते हैं, और 10-1 में आप सब जानते हो कमीशन होता है, ब्रोकरेज होता है, लाइसेंस फीस होती है, कॉस्ट ऑफ कंटेनर होती है। ये आपको ध्यान आ रही है बातें? आप देख लो जी। कमीशन एक्सेप्ट बाइंग कमीशन, ठीक है जी। फॉलोइंग गुड्स और service were supply directly और indirectly by buyer, free charge और एट रिड्यूस कॉस्ट, ये भी हम ऐड करते हैं और उसमें ये पॉइंट दिए हुए हैं, ये 10-1 के, ये सारे ऐड करते हैं। रॉयल्टी और लाइसेंस फीस हम ये भी ऐड करते हैं। All of the above, option number D आएगा जी। हम सारा ही कुछ ऐड करते हैं और ये सारी एडजस्टमेंट पता है किसकी है? साइड में लिखना हो लिख लेना कहीं नोटबुक में, ये रूल 10-1 की है, ठीक है। तो रूल 10-1 में ऑलमोस्ट सारी एडजस्टमेंट कवर होती हैं, इसको हमें ऐड करके चलना है। और 10-2 याद करो, 10-2 क्या होता है? Cost of transportation, unloading, handling charges, याद आ रहा है? कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस, वो 10-2 होता है। तो ये सारी बातें 10-1 की हैं, तो ये सारी की सारी बातें हम ऐड करते ही हैं। उसके बाद जी where the insurance amount is not available, अब आगे आप बताओगे जी, अगर इंश्योरेंस का अमाउंट अवेलेबल है फिर तो एक्चुअल लेते हैं, और याद करो अगर इंश्योरेंस का अमाउंट अवेलेबल नहीं है फिर जो एफओबी वैल्यू होती है उसका 1.125% लेते हैं। एक बच्चा कह रहा है यार 20% नहीं लेते हैं, नालायक, वो 20% कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन का लेते हैं, वो ट्रांसपोर्टेशन है। अगर मैं इंश्योरेंस की बात करूंगा that is 1.125% of FOB, तो क्या बनेगा जी? 1.125%, option B is the correct answer. मजा आ रहा है करने में? बच्चा कह रहा है सर तैयारी हो रही है ऐसे, ये सर, ये सर टेक्निक अच्छी है आपकी, thank you sir, thank you, oh my god, love you so much. इधर देखो, Goods which are similar in all aspects including physical quantity is known as. सब कुछ सिमिलर है तो भैया वो सिमिलर गुड्स आएंगे या वो आइडेंटिकल गुड्स आएंगे, दैट इज आइडेंटिकल। तो क्या बनेगा जी, identical goods, option B is the correct answer. क्योंकि आइडेंटिकल का मतलब होता है सारी चीजें सेम है, बिल्कुल क्वांटिटी सेम है, प्रोडक्ट सेम है, कलर सेम है, हर चीज में सेम है, तो वो क्या बन गया, आइडेंटिकल बन गया। हाँ, अगर प्रोडक्ट सेम है, थोड़ा बहुत क्वांटिटी के अंदर फर्क है, थोड़ा बहुत कलर के अंदर फर्क है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको फिर हम सिमिलर गुड्स बोलते हैं। तो इसमें तो उसने बोला हर रिस्पेक्ट में सेम है, तो वो क्या बन जाएगा, आइडेंटिकल बन जाएगा। उसके बाद जी state whether each of the following statement is correct और इनकरेक्ट। क्या ये स्टेटमेंट सच्ची है या झूठी है, आपने बोल देना। Buying commission is always includable in the custom valuation. इतना बड़ा झूठ, इतना बड़ा झूठ। याद करो मैंने कहा था बाइंग कमीशन ऐड नहीं होता जी, और क्या कह रहे हैं, बाइंग कमीशन हमेशा ही कस्टम की वैल्यू में ऐड होता है। इतना बड़ा झूठ बोल दिया, ओए होए होए, इनकरेक्ट है जी। बाइंग कमीशन कभी ऐड नहीं होता, सेलिंग कमीशन ऐड होता है, बाइंग कमीशन ऐड नहीं होता। उसके बाद जी 28, an importer imported some goods four lakh ten thousand on CIF, ठीक है, following euro rates on the date of presentation of bill of entry is given, what is the exchange rate for custom valuation. अपने आप बोलते नहीं, कस्टम की वैल्यूएशन के लिए एक्सचेंज रेट कौन सा लेते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वाला या सीबीआईसी वाला? आवाज आ, आ, आ जानी चाहिए थी वैसे। आपको मैंने कहा था कस्टम की जब भी आप वैल्यू निकालते हो, याद करो सीआईएफ को मल्टीप्लाई करते हो रेट ऑफ एक्सचेंज से, और रेट ऑफ एक्सचेंज किस दिन का लेते हैं, बिल ऑफ एंट्री फाइल करने का, किसका लेते हैं, reserve bank of India, CBIC, CBIC का। तो उसने बोला आपको एक्सचेंज रेट किसका लेना है जी, इंटर बैंक क्लोजिंग रेट, नहीं जी नहीं, रिजर्व बैंक का रेट, नहीं जी नहीं, exchange rate notified by CBIC, yes हमें ये लेना है। ऑप्शन नंबर सी, ये वाला रेट हम लेके चलेंगे, इसके बेस पे हम वैल्यू निकालेंगे, तो option C is the correct answer, ठीक है। उसके बाद देखो जी, under section 14 the Custom Act 1962, transaction value shall be calculated with reference to the rate of exchange as in force on the date on which, अपने आप बोल रहे हैं ट्रांजैक्शन वैल्यू जो है उसकी कैलकुलेट जब हम करते हैं और एक्सचेंज रेट से मल्टीप्लाई करते हैं, वो किस दिन करते हैं, जिस दिन हम बिल ऑफ एंट्री फाइल करते हैं होम कंजम्पशन के लिए, जिस दिन हम बिल ऑफ एंट्री फाइल करते हैं होम कंजम्पशन के लिए, उस दिन तो वैल्यू निकालते हैं। तो उसने वही पूछा किस दिन करते हो जी, डेट ऑफ इनवॉइस के दिन, नहीं, date of issuance of bill of lading, नहीं, date of filing of import manifest, नहीं, date of filing of bill of entry, answer is yes, option D is the correct answer, ठीक है जी। अब आओ लास्ट क्वेश्चन और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के सेशन का, और मैं चाहता हूं आप खुद करो जी, इसका आंसर आप खुद निकालो, इसका आंसर खुद निकालो। अगर किसी बच्चे ने सर इसका आंसर खुद निकाल दिया ना, मैं सारे कमेंट पढ़ूंगा और दिल से कह रहा हूं, दिल से, अगर किसी बच्चे ने इसका आंसर खुद निकाल दिया, दिल बहुत खुश होगा। और आज मुझे ये फीलिंग आएगी कि जो मैं आपके लिए यहाँ पे यूट्यूब पे कर रहा हूं ना, उसका कुछ फायदा है।
बहुत सोच समझ के करना, पहले ही बता रहा हूं 90% बच्चा गलत करेगा, 10% ही ऐसा बच्चा होगा जो इस क्वेश्चन को समझ पाएगा, और मैं चाहता हूं कि आप 10% के अंदर आओ। क्वेश्चन पढ़ लो जी, क्वेश्चन पढ़ूं साथ में, आंसर आप दोगे सर, ये ध्यान रखना। क्वेश्चन पढ़ लेता हूं। A material was imported by air, air से इंपोर्ट किया मटेरियल, बाय एयर इंपोर्ट किया, बाय एयर, नोट्स आपके पास है, नोट्स खोल लेना जी। बाय एयर इंपोर्ट किया, सीआईएफ प्राइस दिया हुआ फाइव थाउजेंड डॉलर, फ्रेट पेड किया पंद्रह सौ डॉलर का, इंश्योरेंस कॉस्ट है पांच सौ की। फिर उसने एक्सचेंज रेट दिया है बैंकर का, मतलब बैंक वालों का एक्सचेंज रेट है साठ रुपए, और central board of, central board of indirect tax and custom, मतलब सीबीआईसी, सीबीआईसी का एक्सचेंज रेट है पैंसठ रुपए। वो कह रहे हैं वैल्यू निकाल दो, कितनी वैल्यू होगी जीएसटी मतलब कस्टम ड्यूटी को लगाने के लिए। मैं दोबारा बोल रहा हूं, पांच हजार सीआईएफ वैल्यू दी है, बाय एयर आपने इंपोर्ट किया, पंद्रह सौ फ्रेट है, पांच सौ कमीशन है। बैंक वालों का रेट ऑफ एक्सचेंज है साठ रुपए, सीबीआईसी वालों का रेट ऑफ एक्सचेंज है पैंसठ रुपए। आपको वैल्यू निकालनी है। आप गलती कर चुके हो, जिस बच्चे ने आंसर मुझे देना स्टार्ट कर दिया ना, गारंटी दे रहा हूं वो गलती कर चुका है। इतनी जल्दी आंसर वाला बच्चा गलती करते आते रही। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लो। हो गया जी, हो गया। आंसर क्या निकल के आ रहा है, कितना आ रहा है? सी, ऑप्शन सी। ओ, कई बच्चों का सी, सी, कई बच्चों का सी, कई बच्चों का ए, कई बच्चे कह रहे हैं हमारा ए बी सी कुछ नहीं आ रहा सर, हमें क्वेश्चन ही समझ नहीं आ रहा, यही तो पंगा है, हमें प्रैक्टिकल क्वेश्चन समझ में आते हैं सर, इस चक्कर में तो हमारे नंबर कम आते हैं। चलो जिन बच्चों का आंसर निकल रहा है वो तो बताओ कम से कम नालायकों। ऑलमोस्ट बच्चों का सी या कई बच्चों का ए बी है, कई नालायकों ने बी भी निकाल दिया है, और कई बच्चे डी के ऊपर बैठे हैं कि डी दे या ना दे। इधर देखना ध्यान से, एक बात मैंने सोच के बताना, आपने ऑप्शन डी सी पता कैसे निकाला तीन पच्चीस। ये नालायकों का जो जमावड़ा सामने बैठा है ना मेरे, इतना बड़ा ग्रुप नालायकों का बैठा है, एक बात मुझे सोच के बताओ यार, बच्चा कह रहे इसमें है क्या, आप वैसे कह रहे हो मुश्किल है सर, आपको, आप ठीक हो ना आज, तबीयत सही है आपकी? मैं कहा क्यों, मेरी तबीयत को क्या हुआ सर, इस क्वेश्चन में है क्या? सीआईएफ वैल्यू दी हुई है, सीआईएफ वैल्यू को 5000 दी है, उसको आपने 65, आपने अभी तो बोला सीबीआईसी रेट से मल्टीप्लाई करेंगे, 65 से मल्टीप्लाई किया, 325 निकल के आ गया। करना क्या इसके अंदर? इतना आसान अगर क्वेश्चन होता ना तो पेपर वो सीएस के ना होते, फिर कोई और ही पेपर होते, बीकॉम बुकॉम के चलाते हैं, सीएस के नहीं होते सर वो। आपको क्या लग रहा है सर? उसने एक पॉइंट यहां पे डाल दिया कि आपने ये सामान जो इंपोर्ट किया ना वो आपने बाय एयर किया।
और याद करो रिवीजन क्लास के अंदर मैंने कहा था कि जब भी आप बाय एयर सामान इंपोर्ट करते हो तो उस केस में कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन लेते हैं एक्चुअल और 20% of FOB whichever is less. बच्चा कह रहे हैं नहीं नहीं सर, आपने तो कहा था ट्रांसपोर्टेशन वाले केस में अगर एक्चुअल दिया हो तो एक्चुअल लेते हैं। सर वो मैंने कहा था वेसल वाले केस में, नहीं यकीन होता, यही पंगा आप रिवीजन क्लास ध्यान से देखते नहीं हो, एक बार चेक कर लो बाय एयर वाले केस में क्या लिखा है। बाय एयर वाले केस के अंदर मैंने ये लिखवाया था कि चाहे आपको एक्चुअल वैल्यू दी भी हो चाहे एक्चुअल वैल्यू ना दी हो, अगर नहीं दी फिर तो 20% एफओबी लेंगे, और अगर वैल्यू दी है तो एक्चुअल और 20% of FOB whichever is less जो वैल्यू होगी ना वो हम लेके चलेंगे एयर वाले केस में। बच्चा कह रहा है तो उसका फर्क क्या पड़ेगा, बहुत भारी फर्क पड़ जाएगा। एक बार सोच के बोलना, अब ये सीआईएफ वैल्यू निकाली कैसे होगी, एफओबी प्लस में कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन प्लस में कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस, यही ऐड करने के बाद सीआईएफ निकलती है ना। अब सीआईएफ से पहले एफओबी पर जाओ। आपको क्या लग रहा है सर बच्चों वाली गेम चल रही है क्या नालायकों? सीआईएफ से पहले एफओबी पर जाओ। कैसे जाएंगे, 5000 में 1500 रुपए उसके ऐड होंगे ट्रांसपोर्टेशन के, क्योंकि वो एक्चुअल थे, उन्होंने एक्चुअल ऐड कर दिए होंगे और निकाल दिए होंगे। 500 रुपए इंश्योरेंस के ऐड होंगे, तो ये वैल्यू एक्चुअल में निकल के आएगी 3000, ये हमारी एफओबी होगी। अब अगर ये मेरी एफओबी है ना, अब इससे दोबारा सीआईएफ निकालो, क्योंकि ये 5000 सीआईएफ तब आती अगर यहां बाय एयर ना होता। अगर वेसल होता तो उस वाले केस में क्या करते, एक्चुअल ही लेते हैं, बट एयर वाले केस में एक्चुअल और 20% of FOB whichever is less. अब अगर मैं एफओबी 3000 है, इसका 20% निकालूंगा तो 600 आ रहा है, 600। अब 600 निकल के आ रहा है 20 और एक्चुअल कितना है 1500 है, तो लेस क्या लूंगा, 600 ही तो लूंगा सर। अब देखो 3000 एफओबी प्लस में 600 रुपए ट्रांसपोर्टेशन और इंश्योरेंस तो क्या लेंगे, जो एक्चुअल दिया है वही लेंगे, गलती से मत बोल देना 1.125%। 1.125% तब लेते हैं जब एक्चुअल नहीं दिया होता, जब एक्चुअल दिया है तो फिर एक्चुअल ही लेते हैं इस केस में। तो भैया यहां आ गया 500, तो ये आ गया 4100। अब 4100 को मल्टीप्लाई करो सीबीआईसी के रेट से, तो अगर मैं 65 से मल्टीप्लाई कर दूंगा 4100 को, तो अब जाके आएगा 2,66,500। Option number A is the correct answer, ये करेक्ट आंसर है। ओए भाई समझ आया तेरे को क्या यार, अगर ऐसे क्वेश्चन बनेंगे तो मैं तो छोड़ आऊंगा यार। यही छोड़ने वाले जो बच्चे हैं ना वो हैं 50-60 नंबर वाले, ये 50-60 नंबर वाले हैं जी, क्योंकि पता क्या ऐसे छोड़ते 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 30-40 क्वेश्चन वैसे छूट जाएंगे आपके, ये ध्यान रखना सर। और इस बार पेपर वैसे खतरनाक आने वाला है। अगर आपने स्टूडेंट दरबार के सारे सेशन अटेंड नहीं किए, मैंने इतनी मेहनत से बनाए हैं, उसके अंदर मैंने MCQ'S कराए हैं पिछले 5 सालों के, और भी MCQ'S कराए हैं, रिवीजन भी कराई है, तो इतना कुछ यूट्यूब के ऊपर अगर आप डेली 1 घंटा नहीं दे रहे ना तो नुकसान बहुत भारी आपका है, क्योंकि मैं अपनी मेहनत कर चुका हूं जी।
ठीक है, एक बार दोबारा देख लो करना क्या इसके अंदर। 90% बच्चा गलती करेगा, जो रटने वाला बच्चा बाहर बैठा है ना, वो गलती पता क्या करके आएगा, इसको ही मल्टीप्लाई कर देगा पैंसठ से। सर ये मल्टीप्लाई पैंसठ से नहीं होगा, यहाँ पे बाय एयर लिखा है, इससे पहले एफओबी निकालनी पड़ेगी। इससे पहले एफओबी निकालोगे, एफओबी कैसे निकालेंगे, इसमें सीओटी माइनस किया, इंश्योरेंस माइनस किया, एफओबी आ गई। अब इस एफओबी का 20%, 600 और 1500 विच एवर इज लेस, तो 600। अब इसमें 600 ऐड करो, इंश्योरेंस पूरा ऐड करो तो 1100 प्लस 3000 कितना आ गया, 4100, ये मेरा सीआईएफ आ गया। अब ये मेरा एक्चुअल सीआईएफ है, इसको मल्टीप्लाई करो सीबीआईसी के रेट से, तो आपकी वैल्यू आएगी दो लाख छियासठ हजार पांच सौ। Option A is the correct answer. Sir ऐसे ऐसे क्वेश्चन आप हमें और कराओगे क्या? अभी सेशन 2 आना है, सेशन 3 आना है, कोई सेशन खत्म थोड़ा है, आज हमारा लास्ट सेशन थोड़ा है। आज तो हमने बस आपको ये दिखा दिया कि कस्टम में क्वेश्चन किस तरह के बन सकते हैं, क्योंकि बच्चों को दिक्कत जो आती है ना कस्टम में, वो क्वेश्चंस की आती है। तो 100 क्वेश्चन आप कर लोगे अच्छे से, मोर देन सफिशिएंट है। TELEGRAM CHANNEL के ऊपर डाल दूंगा, आंसर मैंने आपको बता ही दिए हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में लिख देना, नेक्स्ट क्लास में उसका मैं रिप्लाई कर दूंगा, या व्हाट्सएप पे या कहीं पर भी रिप्लाई कर दूंगा। नेक्स्ट सेशन में हम 35 क्वेश्चन और करेंगे, 35, देन फिर हम 35 और करेंगे, उसके बाद जाके हमारे 100 क्वेश्चन पूरे कंप्लीट हो जाएंगे और कस्टम हमारा कंप्लीट। और देन फिर मैं थोड़े दिन के लिए घर जाऊंगा, ठीक है, क्योंकि फेस्टिवल है, मैं काफ़ी टाइम से घर भी नहीं गया, लगा हुआ हूँ डेली आपके लिए यूट्यूब पे। तो मम्मी कह रही है कि अब हम भी हैं घर में, तो मैंने बोल दिया कि मैं अपनी पहले पूरी फैमिली से जो मैंने कमिटमेंट की है वो कंप्लीट करके फिर मैं घर आऊँगा। तो मेरी अक्टूबर के एंड तक मैं कैसे भी करके कमिटमेंट कंप्लीट करूंगा, चाहे मुझे डेली क्लास डालनी पड़े, कमिटमेंट पूरी करने के बाद ही मैं घर जाऊंगा, ये बात ध्यान देना। अगर मैंने कमिटमेंट की है तो वो पूरी भी करूंगा, ठीक है ना। चलो जी, तो फिर बाकी मुलाकात करेंगे नेक्स्ट क्लास में। उम्मीद करूंगा सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। एक बार दोबारा से रिवाइज कर लेना, बिना सेशन को देखे रिवाइज कर लेना, जिस जिस क्वेश्चन में डाउट है वहां सेशन देख लेना, ठीक है जी, और कहाँ गलती हो रही है वो भी उसको चेक कर लेना, और रिवीजन क्लास के नोटिंग से मैच कर लेना, आपके सारे क्वेश्चन हो जाएंगे जी, ठीक है। चलो फिर बाकी मुलाकात करेंगे जी नेक्स्ट क्लास में जी। अब नेक्स्ट सेशन में, सेशन नंबर 2 में मैक्सिमम बच्चों के पास सेशन शेयर करना जी, मैं, मैं बार बार नहीं बोलूंगा, वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपका प्यार है मेरे प्रति अगर आप इस बच्चों को बच्चों तक पहुंचाओगे। और मैंने कहा था 1 लाख फैमिली का गिफ्ट देना, जो मुझे इम्पॉसिबल ही लग रहा है, क्योंकि 2 महीने में इतने सारे फैमिली मेंबर नहीं जुड़ सकते, बट वो आप कर सकते हो अगर आप मैक्सिमम हर बच्चे को बोलोगे कि हमारी एक फैमिली है, हम उस पर जुड़ के काम करते हैं, तो जल्दी जल्दी फैमिली मेंबर जुड़ेंगे और ये फैमिली हमारी आगे बढ़ेगी, ठीक है। ओके जी, bye bye, tata, thank you so much, जय हिंद, God bless you, love you so much जी, बाय बाय, टेक केयर।